बड़े हों या बुज़ुर्ग, ज़्यादातर लोगों को नाश्ते में ब्रेड लेना पसंद होता है। अगर कुछ कहीं खाने को नहीं भी है तो ब्रेड खाकर आराम से पेट भरा जा सकता है। लेकिन कौन सी ब्रेड healthy है ये जानना भी बहुत ज़रूरी है। मैदे के बने ब्रेड को सफ़ेद ब्रेड कहते हैं क्योंकि मैदे के कारण इसका color White हो जाता है, और गेहूं से बने ब्रेड को ब्राउन ब्रेड कहते हैं क्योंकि इसमें गेहूं के कारण इसका कलर ब्राउन हो जाता है। लेकिन दोस्तों आजकल इन ब्रेड्स के अलावा मार्केट में और भी कई सारे ब्रेड्स आ गए हैं जिनके चलते ये समझ पाना बहुत मुश्किल हो जाता है कि अब जब आप मार्केट में जाते हैं तो आपको कौन सी ब्रेड खरीदनी चाहिए, किस ब्रेड के क्या बेनिफिट हैं, क्या उसके नेगेटिव पॉइंट हैं, क्या वो ब्रेड खाना आपकी हेल्थ के लिए अच्छा है भी या नहीं, अगर आप उस ब्रेड को ले रहे हैं तो उसमें आपको क्या हेल्दी बेनिफिट देखने को मिल रहे हैं, ये सारी इन्फॉर्मेशन होना बहुत ज़रूरी हो जाता है जब आप ब्रेड को ख़रीदते हैं। इसलिए दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं पांच डिफरेंट ब्रेड्स के बारे में जो कि आमतौर पर यूज़ किए जाते हैं हमारे इंडिया में। तो अगर आप भी दोस्तों जानना चाहते हैं इन डिफरेंट ब्रेड्स के बारे में, इनमें क्या डिफरेंसेस देखने को आपको मिलते हैं, इनके क्या बेनिफिट्स होते हैं, कहाँ से आप इन्हें परचेज़ कर सकते हैं, तो हमारे साथ वीडियो में लास्ट तक आपको जुड़े रहना है। नमस्कार दोस्तों और स्वागत है आप सभी का हमारे channel the daily product comparison पर। तो दोस्तों आज हमारी जो पांच ब्रेड हैं दोस्तों उनमें हमने शामिल किया है white bread, brown bread, Atta bread, whole grain bread और Multigrain bread. ऑल्दो दोस्तों कई सारी कंपनियां इन सभी ब्रेड्स को बनाती हैं, लेकिन हमने कुछ रिनाउंड नेम्स को लिया है जिनके ब्रेड्स अक्सर दोस्तों हम प्रेफर करते हैं। तो अगर दोस्तों हम कुछ कंपनियों की बात करें जिनके ब्रेड्स को हमने शामिल किया है तो उनमें शामिल है white bread यानी कि ब्रिटानिया का दोस्तों जो ब्रेड आता है, brown bread, English oven brown bread को दोस्तों हमने पिक किया है कंपनी के तौर पर। Atta bread दोस्तों हमने लिया है हार्वेस्ट का, होल ग्रेन ब्रेड दोस्तों हमने लिया है फ्रेशो का, और Multigrain bread दोस्तों हमने लिया है बॉन का। ये सभी कंपनियां दोस्तों अपने आप में रिनाउंड कंपनियां हैं जिनके प्रोडक्ट या जिनके ब्रेड को दोस्तों आप आमतौर पर खरीदते ही हैं। तो इन्हीं को दोस्तों आज हम रिव्यू करेंगे और कंपेयर करेंगे, इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट है हमारे साथ वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहिए। और दोस्तों अगर आप ऐसे ही Daily Product Comparison के वीडियोस को देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिए, क्योंकि डेली प्रोडक्ट दोस्तों जो भी प्रोडक्ट आप डेली में आप यूज़ करते हैं अपनी रेगुलर लाइफ में, अगर आप भी जानना चाहते हैं कि कौन सी वैरायटी आपके लिए अच्छी है और किस कंपनी के प्रोडक्ट को आपको परचेज करना चाहिए, तो वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाती है हमारे channel the daily product comparison पर। तो चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करें।
तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और कंपेयर करते हैं इन सभी ब्रेड्स को। तो दोस्तों अगर हम बात करें white bread की तो 400 ग्राम पाउच दोस्तों आपको मिल जाता है फोर्टी टू रुपीज़ का। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें Brown bread जो कि दोस्तों ओवन का है, इंग्लिश ओवन का, 400 ग्राम पाउच आपको मिल जाता है थर्टी थ्री रुपीज़ का। वहीं बात करें Atta bread की जो कि है दोस्तों हार्वेस्ट का, तो ये आपको मिल जाता है दोस्तों 450 ग्राम का pouch at just rupees forty five. Whole grain bread की दोस्तों बात करें फ्रेशो के, तो ये आपको मिल जाता है 400 gram pouch at just rupees eighty five. वहीं दोस्तों बात करें Multigrain bread की जो कि बॉन बनाता है, ये आपको मिल जाता है सेवेंटी फोर रुपीज़, जिस, जिसका वेट रहता है 400 ग्राम। तो दोस्तों इस तरह से आपको यहाँ पर 400 ग्राम में आपको ये ब्रेड मिल जाते हैं, जिनके प्राइजेज ऑब्वियसली वेरी करते हैं, लेकिन ऑलमोस्ट आसपास में ही आपको इनके प्राइजेस देखने को मिलते हैं, except whole grain bread and multigrain bread. अब कौन सी कंपनियां दोस्तों इन सभी ब्रेड्स को बनाती हैं या इन इन प्रोडक्ट के पीछे कौन सी दोस्तों वो कंपनियां जो उन्हें मैन्युफैक्चर करती हैं। तो दोस्तों अगर हम बात करें ब्रिटानिया की, तो ब्रिटानिया के दोस्तों सभी प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर किए जाते हैं B I L Raja Sharif foods private limited की ओर से। इंग्लिश ओवन brown bread दोस्तों इसको मैन्युफैक्चर करते हैं Mrs Bectors food specialities limited. Harvest के दोस्तों प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर किए जाते हैं ready Roti India private limited के नाम से। फ्रेशो के दोस्तों जो प्रोडक्ट हैं वो मैन्युफैक्चर किए जाते हैं Bliss chocolates India private limited के नाम से। और Multigrain दोस्तों जो बॉन है दोस्तों उसके प्रोडक्ट बनाए जाते हैं बॉन ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज़ की ओर से। तो ये सभी कंपनियां दोस्तों अपने खुद के प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करती हैं। अब ये सभी ब्रेड दोस्तों आपको ऑनलाइन ऑफलाइन मोड में अवेलेबल हो जाते हैं। सुपरमार्केट, जनरल स्टोर से दोस्तों आप, आप इन सभी प्रोडक्ट को परचेज कर सकते हैं। इन केस अगर वहाँ पर दोस्तों अवेलेबिलिटी नहीं है तो आप इन्हें ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। ऑनलाइन दोस्तों सभी प्रोडक्ट आपको ये ईजिली मिल जाते हैं। बट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो दोस्तों इन सभी ब्रेड में है वो है इनके इंग्रेडिएंट्स। अब आप इन प्रोडक्ट को अगर ख़रीदने जा रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि इनमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स हैं और क्या-क्या इनमें ऐड किया गया है दोस्तों। तो वन बाय वन दोस्तों हम इनके इंग्रेडिएंट्स की ओर चलते हैं और बात करते हैं कि आपको क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स आपको देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं white bread की, जिसको ब्रिटानिया बनाते हैं। इसमें आपको देखने को मिलता है दोस्तों refined wheat, milk solids, soya flour yeast, sugar, virtual gluten, iodised salt, preservatives, improvers, acidity regulator और आपको देखने को मिलते हैं विटामिन्स। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें Brown bread की, जिसको बनाते हैं इंग्लिश ओवन Brown bread, तो दोस्तों यहाँ पर एक लोफ में आपको देखने को मिलता है 95% मैदा यानी कि दोस्तों वाइट फ्लोर। उसके अलावा 5% आपको देखने को मिलता है आटा यानी कि होल व्हीट फ्लोर। इसके अलावा दोस्तों जो भी इंग्रेडिएंट होते हैं उनमें शामिल होते हैं एडिटिव्स, प्रिजर्वेटिव्स। इसके अलावा दोस्तों 2.33 ग्राम आपको डाइटरी फाइबर भी यहाँ पर देखने को मिलता है अगर आप इनके इंग्रेडिएंट की बात करें। Atta bread की दोस्तों अगर हम बात करें हार्वेस्ट के, तो इसमें आपको देखने को मिलता है 100% आटा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर और चीज़ें ऐड नहीं की जाती हैं। वहीं बात करें होल ग्रेन ब्रेड की दोस्तों, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं whole wheat flour, refined wheat flour. उसके अलावा दोस्तों बेकरीज यीस्ट आपको देखने को मिलता है, शुगर देखने को मिलता है, एडिबल वेजिटेबल फैट देखने को मिलता है दोस्तों, एंटी केकिंग एजेंट और आपको देखने को मिलते हैं फ्लोर ट्रीटमेंट एजेंट। तो ये दोस्तों कुछ इंग्रेडिएंट आपको देखने को मिलते हैं होल ग्रेन ब्रेड में। Multigrain bread की दोस्तों अगर हम बात करें तो इसमें आपको देखने को मिलते हैं होलसम ग्रेन्स और आपको देखने को मिलते हैं सीड्स, जैसे कि दोस्तों whole wheat barley, gram, soya, flour, sunflower seeds और आपको देखने को मिलते हैं ओट्स। तो दोस्तों ये सभी मौजूद रहते हैं होल ग्रेन ब्रेड में, जिसमें आपको सभी ग्रेन्स के पावर और न्यूट्रिशन मिल जाते हैं। न्यूट्रिशन के पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों अगर हम इन सभी ब्रेड्स को देखते हैं तो दोस्तों अगर आप बात करें white bread की, तो इसमें एनर्जी जो होता है वो होता है 279 किलो कैलोरी, कार्ब्स होते हैं 57.7 ग्राम, शुगर होता है दोस्तों 11.5 ग्राम, फैट होता है 2.2 ग्राम, सैचुरेटेड फैट होता है 0.9 ग्राम, ट्रांस फैट 0 होता है, प्रोटीन होता है 7.1 ग्राम, कैल्शियम होता है 90 मिलीग्राम, विटामिन बी वन होता है 0.18 मिलीग्राम, विटामिन बी थ्री होता है 2.4 मिलीग्राम, वहीं विटामिन बी सिक्स होता है 0.3 मिलीग्राम और आपको देखने को मिलता है विटामिन बी ट्वेल्व 0.15 माइक्रोग्राम। तो ये दोस्तों इंग्रेडिएंट आपको देखने को मिलते हैं white bread में। वहीं दोस्तों अगर आप बात करें ब्राउन ब्रेड की, तो ब्राउन ब्रेड में दोस्तों आपको देखने को मिलता है, तो यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलता है एनर्जी 29502 कैलोरी। उसके अलावा दोस्तों कार्ब्स आपको देखने को मिलते हैं 51.16 ग्राम, शुगर होता है 2.65 ग्राम, फैट होता है 1.38 ग्राम, सैचुरेटेड फैट होता है 1.02 ग्राम। इसके अलावा दोस्तों ट्रांस फैट 0 होता है, प्रोटीन होता है 10.49 ग्राम और डाइटरी फाइबर होता है 6.75 ग्राम। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें Atta bread की, तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम न्यूट्रिशन की बात करें तो एनर्जी होता है 242 किलो कैलोरीज, कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं 50 ग्राम, जिनमें दोस्तों शुगर होता है 3.1 ग्राम, प्रोटीन होते हैं 8.7 ग्राम, डाइटरी फाइबर आपको देखने को मिलता है 6.1 ग्राम, फैट होता है 0.88 ग्राम, सैचुरेटेड फैटी एसिड होते हैं 0.22 ग्राम, ट्रांस फैट और कोलेस्ट्रॉल आपको यहाँ पर नहीं देखने को मिलता है, कैल्शियम होता है 140 मिलीग्राम, आयरन होता है 2 मिलीग्राम और दोस्तों सोडियम होता है 452 मिलीग्राम। दोस्तों अभी हम बात कर रहे हैं पर 100 ग्राम की, यानी कि दोस्तों जो न्यूट्रिशन हम आपको अभी बता रहे हैं ये पर 100 ग्राम की बात हो रही है, जबकि प्रोडक्ट का दोस्तों साइज़ है 400 ग्राम, तो उसके अकॉर्डिंग दोस्तों आप वहाँ पर अंदाज़ा लगा सकते हैं। वहीं दोस्तों आगे बढ़ते हैं, आगे अगर हम होल ग्रेन ब्रेड की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर जो आपको न्यूट्रिशन इन्फॉर्मेशन देखने को मिलता है उसमें दोस्तों एनर्जी आपको देखने को मिलता है 289 किलो कैलोरी, शुगर देखने को मिलता है 8.4 ग्राम, क्रूड फाइबर आपको देखने को मिलता है 18.8 ग्राम, टोटल फैट होता है दोस्तों 1.1 1.1 ग्राम, सैचुरेटेड फैट ज़ीरो होता है, कार्बोहाइड्रेट होते हैं 53 ग्राम, प्रोटीन होता है 2.6 ग्राम, डाइटरी फाइबर यहाँ पर अवेलेबल नहीं होता है, ट्रांस फैट भी यहाँ पर नहीं होता है और सोडियम होता है 1.7 ग्राम। तो सोडियम का लेवल यहाँ पर दोस्तों कम रहता है कंपेयर टू अदर प्रोडक्ट। वहीं दोस्तों अगर हम लास्ट में बात करें Multigrain bread की, तो यहाँ पर दोस्तों आपको एनर्जी देखने को मिलता है 281 किलो कैलोरी, टोटल फैट होता है 2.8, सैचुरेटेड फैट होता है 1.3 ग्राम, ट्रांस फैट होता है 0, कार्बोहाइड्रेट होते हैं 53.4 ग्राम, शुगर होता है 2 ग्राम और प्रोटीन होता है 10.8 ग्राम। उसके अलावा दोस्तों डाइटरी फाइबर यहाँ पर आपको 6 ग्राम देखने को मिलता है और सोडियम होता है 287 ग्राम, यानी कि सोडियम का यहाँ पर लेवल ज़्यादा रहता है। तो इस तरह से दोस्तों आपको न्यूट्रिशन वैल्यू यहाँ पर देखने को मिल जाती है इन सभी ब्रेड में। अब इन सभी ब्रेड के दोस्तों स्टोरेज की अगर हम बात करें तो आपको इन्हें 20 डिग्री से दोस्तों आपको 68 फ़ारेनहाइट के टेम्परेचर पर आपको रखना चाहिए। फ्रिज में रखने से दोस्तों क्या होता है, आपका जो ब्रेड होता है दोस्तों वो जल्दी स्टेल हो जाता है, three times quickly than stored on the normal room temperature. तो आपको यहाँ पर अगर आपको लगता है कि एक दिन में आप कंप्लीट कर सकते हैं ब्रेड को तो आपको फिनिश कर देना चाहिए, लेकिन तीन दिनों से ज़्यादा दोस्तों किसी भी ब्रेड को आपको यूज़ में नहीं लेना चाहिए, क्योंकि उनका जो लाइफ स्पैन होता है वो बहुत ज़्यादा नहीं होता है। तो थ्री टू फाइव डेज़ के लिए दोस्तों आप ब्रेड का प्रयोग कर सकते हैं, यूज़ में आप उसे ला सकते हैं अगर आप उसे प्रॉपरली वहाँ पर मेंटेन रखते हैं। अदरवाइज़ दोस्तों आपको ज़्यादा लंबे समय तक ब्रेड को स्टोर नहीं करना चाहिए। वहीं दोस्तों अगर हम इसके शेल्फ लाइफ की बात करें तो दोस्तों कोई भी ब्रेड you know अच्छा होता है जब आप उसको थ्री टू फोर डेज़ के विद इन में ले लेते हैं, उसको कंज्यूम कर लेते हैं। थ्री टू फोर डेज़ के बाद दोस्तों वो उसका जो कंज्यूमेबिलिटी होता है वो कम होता चला जाता है। तो थ्री टू फोर डेज़ के विद इन में दोस्तों हमें ब्रेड को फिनिश कर देना चाहिए या फिर हमें उसको यूज़ में फिर नहीं लाना चाहिए अगर हम उसे परचेज़ करते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा वीडियो जिसमें हमने बात की टॉप फाइव डिफरेंट ब्रेड्स के बारे में। I hope दोस्तों वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, पसंद आया होगा। अगर दोस्तों ऐसे ही और भी वीडियोस को आप देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि आगे भी आपको ऐसे ही Daily Product Comparison की वीडियोस देखने को मिलती रहें। वीडियो में दोस्तों आप सभी लास्ट तक जुड़े रहे उसके लिए आप सभी का धन्यवाद।